पहले हम देखते हैं एक्सपोनेंट्स क्या होते हैं। एक्सपोनेंट का मतलब यार सिर्फ होता है पावर, ठीक है। यानी अगर मैं लिखूं 8 की पावर 2, तो यहां पे 8 को हम कहते हैं बेस, ये पर्पल वाला बेस है, और ये जो 2 है ये है मेरा एक्सपोनेंट। इसको हम इंडेक्स भी कहते हैं कुछ जगह, और कहते हैं पावर, ठीक है। तो ये एक्सपोनेंट हो गया, और इसका मतलब क्या होता है, 8 का स्क्वायर का मतलब होगा 8 इंटू 8, ऐसे ही 8 का क्यूब का मतलब होगा 8 इंटू 8 इंटू 8। ओके, पावर्स के लिए आपको बस तीन चीजें याद रखनी है। सबसे पहली कि एक्सपोनेंट का मतलब पावर होता है, यानी 8 का स्क्वायर 8 का क्यूब एंड सो ऑन। दूसरा, नेगेटिव एक्सपोनेंट का मतलब होता है डिवाइड, यानी अगर मैं लिखूं 2 की पावर माइनस फाइव तो इसका मतलब है 1 डिवाइडेड बाय 2 की पावर 5 होगा ये, ठीक है। तो नेगेटिव एक्सपोनेंट का मतलब होता है डिवीजन। और अगर जो मेरी पावर है वो फ्रैक्शन में हो तो उसका मतलब होता है रूट, यानी अगर मेरी पावर हो x की पावर वन बाई टू तो इसका मतलब है ये रूट x है। सिमिलरली x की पावर वन बाई थ्री, इसको कहेंगे थर्ड रूट यानी क्यूब रूट। ऐसे ही x की पावर वन बाई एन तो ये मेरा होगा एनथ रूट, इसको एनथ रूट कहते हैं, ठीक है। बस ये तीन चीजें याद रखना पावर में, और लॉज याद रखना, आपका काम बन जाएगा।